नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाली है, क्योंकि आज की इस एक ही वीडियो में आपको भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जीवन परिचय भी बताने वाला हूं और साहित्यिक परिचय भी बताने वाला हूं। तो इतना आसान तरीके से आपको एक्सप्लेन करूंगा कि आपको चाहे किसी भी बुक में ढूंढ लीजिए या फिर किसी भी क्वेश्चन बैंक में ढूंढ लीजिए, इतना आसान तरीके का जीवन परिचय और साहित्यिक परिचय आपको देखने को कहीं नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, तो बोर्ड एग्जाम से पहले इसको तुरंत लिख लीजिएगा अपने नोट्स में और इसको जल्दी से जल्दी याद कर लीजिए, क्योंकि ये पाँच अंक आपका बोर्ड एग्जाम में कंफर्म कराने वाला है। तो यहाँ पर देखो, सबसे पहले आपको एक चीज़ बता दूं, अगर बोर्ड एग्जाम में आपको जीवन परिचय लिखने के लिए कहा जाता है, ध्यान दीजिएगा, अगर जीवन परिचय लिखने के लिए कहा जाता है तो पूरा यही लिखना है, लेकिन साहित्यिक परिचय हेडिंग नहीं डालना है, ठीक है ना। और अगर साहित्यिक परिचय लिखने के लिए कहा जाता है तो सेम इसी तरीके से लिखना है, पहले आपको जीवन परिचय लिख देना है इतना, उसके बाद इस तरीके से साहित्यिक परिचय हेडिंग डाल करके लिख देना है, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, जो चीज़ मैं बता रहा हूँ मायने रखती है, ठीक है ना। तो जीवन परिचय लिखने के लिए कहेगा तो साहित्यिक परिचय हेडिंग हम नहीं डालेंगे, क्योंकि हमें उसने जीवन परिचय लिखने के लिए कहा है, और लिखेंगे सेम यही, यानी कि केवल आपको एक याद करना पड़ेगा और इससे आप दोनों परीक्षा में कर लेंगे, यानी चाहे जीवन परिचय पूछा जाए चाहे साहित्यिक परिचय पूछा जाए, आप लिख लेंगे। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से हमें भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का लिखना है, ठीक है ना। केवल एक ही याद करना पड़ेगा, दो नहीं याद करने पड़ेंगे, काम आपका दोनों हो जाएगा, ठीक है ना। एक ही मैं इस तरीके से बनाया हूँ कि आपका एग्जाम में एक भी नंबर कटेगा नहीं, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखो, सर्वप्रथम जीवन परिचय हेडिंग डाल देंगे और इसमें क्या लिखेंगे, देखो, भारतेंदु का जन्म 9 सितंबर सन 1850 ईस्वी को हुआ था। कब हुआ था? 9 सितंबर 1850 ईस्वी को। इनका जन्म इनके ननिहाल काशी में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? काशी में, जहाँ पर इनका ननिहाल था। इनके पिता का नाम गोपाल चंद्र गिरधर दास था एवं माता का नाम पार्वती देवी था। तो पिता का नाम क्या था? गोपाल चंद्र गिरधर दास एवं माता का नाम पार्वती देवी था। बाल्यावस्था में ही इनके माता एवं पिता की मृत्यु हो गई। कहने का मतलब जब इनकी बाल्यावस्था थी, जब ये बचपन में थे, तभी इनके माता एवं पिता की मृत्यु हो गई। देखिए, माता जो इनकी खत्म हुई थी जब ये पाँच वर्ष के थे तब माता खत्म हो गई, और जब ये दस वर्ष के थे तब इनके पिता की मृत्यु हो गई। तो कहने का मतलब कि किशोरावस्था से बाल्यावस्था के बीच में ही इनके माता पिता की जो मृत्यु थी वो हो गई, ठीक है ना। और जैसे ही पिता की मृत्यु हुई तो इसके बाद इनकी शिक्षा दीक्षा का प्रबंध जो है वो नहीं बन पाया, यानी कि इनकी शिक्षा दीक्षा का प्रबंध जो है अच्छी व्यवस्था नहीं हो पाई पढ़ाई लिखाई की, ठीक है ना। तो इसके बाद इन कॉलेज में इनका एडमिशन कराया गया तो वहाँ पर इनका मन नहीं लगा, ठीक है ना। तो इन्होंने किया क्या कि कॉलेज छोड़ने के बाद इन्होंने स्वाध्याय से अध्ययन करना शुरू कर दिया, ठीक है ना। स्वाध्याय से इन्होंने कई भाषाओं का गहन अध्ययन प्राप्त किया, जैसे हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, बंगला एवं गुजराती आदि भाषाओं का अच्छा ज्ञान इन्होंने प्राप्त कर लिया स्वाध्याय से ही, ठीक है ना। तो इतना हमें जीवन परिचय में डिटेल देनी है जितना मैंने अभी तक आपको बताया, ठीक है ना। और अगर हमसे जीवन परिचय पूछेगा तो हम साहित्यिक परिचय हेडिंग नहीं डालेंगे, बाकी पूरा इसी तरीके से इसके आगे छाप देंगे। और साहित्यिक परिचय हमसे पूछा है तो इतना जीवन परिचय लिख देंगे और साहित्यिक परिचय हेडिंग अब यहाँ से डाल देंगे, ठीक है ना। इसी तरीके से ध्यान दीजिएगा जिस तरीके से यहाँ पर लिखा गया है, ऐसे ही साहित्यिक परिचय हेडिंग डाल देंगे और जीवन परिचय भी ऊपर वाला लिख देंगे, ठीक है ना। और देखिए कैसे लिखेंगे इसमें। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को हिंदी साहित्य में कुशल नाटककार, एकांकीकार, निबंधकार, उपन्यासकार तथा हिंदी गद्य के जनक के रूप में जाना जाता है। एक कुशल नाटककार, एकांकीकार, निबंधकार, उपन्यासकार एवं हिंदी गद्य के जनक के रूप में इनको जाना जाता है। इन्हें एक उत्कृष्ट पत्रकार के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है ना। यानी कि इन्होंने कई पत्रिकाओं का भी जो है संपादन किया, इसलिए इनको पत्रकार के रूप में भी जाना जाता है। भारतेंदु हरिश्चंद्र अनेक भारतीय भाषाओं में कविता करते थे, यानी कि भारतीय भाषाओं में जो भारत में प्रचलित हैं उन कई भाषाओं में ये कविताएं लिखते थे, परंतु ब्रज भाषा पर इनका विशेष स्थान था। कहने का मतलब कि इन्होंने ज़्यादातर रचनाएं अपनी ब्रज भाषा में किया, ठीक है ना। इन्होंने अपनी रचनाओं में प्रेम को प्रधान बनाया है, यानी कि इनकी रचनाएं जो हैं वो ज़्यादातर प्रेम से रिलेटेड ही रचनाएं हैं, ठीक है ना। तो भारतेंदु जी ने हिंदी गद्य का सूत्रपात किया एवं हिंदी साहित्य की समस्त पुरानी व नवीन विधाओं में रचना करके हिंदी साहित्य को सर्वांगपूर्ण बनाया, यानी कि इन्होंने हिंदी को एक नवजीवन प्रदान किया अपनी रचनाओं के द्वारा। इन्होंने लगभग बहत्तर छोटे बड़े ग्रंथों का प्रणयन करके हिंदी का प्रचार व प्रसार करते हुए हिंदी साहित्य में अपना अद्वितीय स्थान बना लिया। अद्वितीय का मतलब कि इनके जैसा किसी का भी स्थान हिंदी में नहीं है, ठीक है ना। इनकी मृत्यु सन अठारह सौ पचासी ईस्वी को हो गई। और उसके बाद देखिए इतना चीज़ लिखने के बाद हमें रचनाएं लिखना भी नहीं भूलना है, क्योंकि दो अंक इसी का होता है, ठीक है ना। तो रचनाओं में देखिए क्या क्या है इनके: प्रेम माधुरी, प्रेम तरंग, प्रेम प्रलाप, प्रेम सरोवर, प्रेम फुलवारी, कृष्ण चरित्र इत्यादि रचनाएं तो बहुत हैं, लेकिन हम कितनी रचनाएं लिखेंगे, इसलिए हम इत्यादि लगा देंगे कि भैया बहुत सारी रचनाएं हैं जिनका यहाँ पर हम वर्णन नहीं कर सकते क्योंकि टाइम का अभाव है, ठीक है ना। तो बस इतना आपको लिखना है प्यारे मित्रों, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बहुत ज़्यादा खास मैंने आपको बताया है कि एक ही याद करना पड़ेगा और काम दोनों हो जाएगा, ठीक है ना। और इससे कम अगर लिखेंगे तो आपका नंबर कटेगा, उसमें कोई भी सोचने समझने वाली बात नहीं है। इतना लिखेंगे तो कोई भी एग्जामिनर आपका एक भी नंबर काटने वाला नहीं है। मिलेंगे आपके साथ नई वीडियो में। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर जरूर करना, साथ ही दोस्तों को भी बता दो ताकि वो भी इसी तरीके से याद कर लें, ठीक है ना। मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।